फिर चौथा वंश आता है सैयद वंश। सैयद वंश का शासनकाल 1412 से चौदह सौ इक्यावन ईस्वी तक रहा। जब तैमूर ने तेरह सौ अट्ठानवे में दिल्ली की सेना को हरा दिया, तब उसने मुल्तान का शासक खिज्र खान को बनाया। तो मुल्तान का शासक किसको बना दिया गया? खिज्र खान को। खिज्र खान ने सुल्तान दौलत खान को पराजित करिए करके सैयद वंश की स्थापना की। खिज्र खान ने क्या करा? सुल्तान दौलत खान को पराजित करके सैयद वंश की स्थापना कर दी। तो सैयद वंश की स्थापना किसने करी? खिज्र खान ने। और बनवाया किसने था इसको? तैमूर ने। उसने सुल्तान की उपाधि स्वीकार नहीं की, बल्कि वह रायत आला से ही संतुष्ट था। उसने भी सुल्तान की उपाधि नहीं ली नहीं ली। खिज्र खान ने वह रायत आला से खुश था। वह तारीख मुबारक शाही के लेखक यहिया सिरहिंदी ये दावा करते हैं कि सैयद वंश की स्थापना पैगंबर मोहम्मद साहब का वंशज था। पर तारीख मुबारक शाही के जो लेखक है यहिया सिरहिंदी, वो ये मानते हैं, उनका दावा है कि सैयद वंश की स्थापना करी थी पैगंबर मोहम्मद साहब के वंशज ने। खिज्र खान 1414 से चौदह सौ इक्यावन के बाद बनने वाला शासक। फिर कौन कौन आए इनके बाद? खिज्र खान के बाद मुबारक शाह आया, जिसने चौदह सौ इक्यावन इक्कीस से चौदह सौ चौंतीस ईस्वी तक शासन करा। मोहम्मद शाह ने करा चौदह सौ चौंतीस से चौदह सौ पैंतालीस। फिर चौदह सौ पैंतालीस में आलम शाह गद्दी पर बैठ गया। आलम शाह के वजीर आलम शाह के वजीर हमीद खान ने bahlol lodhi को सेनाध्यक्ष बनने के लिए आमंत्रित कर दिया और bahlol lodhi के डर से आलम शाह बदायूं छोड़कर भाग गया। ठीक है, तो आलम शाह अंतिम शासक था सैयद वंश का, और वो बिल्कुल फिर उसके जो अयोग्य शासक भी था आलम शाह। तो वजीर हमीद खान ने क्या करा, bahlol lodhi को आमंत्रित करा। तो bahlol lodhi के डर से ही आलम शाह डर के भाग गया बदायूं, जिसके कारण फिर बाद में लोधी वंश की स्थापना हुई। अब हमारा लास्ट है ये फिफ्थ, लोधी वंश की स्थापना bahlol lodhi ने करी थी। चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक लोधी वंश रहा। तो bahlol lodhi ने शासन करा चौदह सौ इक्यावन से 89 ईस्वी तक। bahlol lodhi सुल्तान बन गया था, उसने लोधी वंश की स्थापना करी थी। ठीक है, तो आपको याद रखना है लोधी वंश की स्थापना bahlol lodhi ने करी थी। लोधी शासक dilli saltanat के आखिरी शासक तथा पहले अफगानी शासक थे। ये dilli saltanat का आखिरी शासक भी था और पहला अफगानी शासक भी था bahlol lodhi. bahlol lodhi के शासन अफगान साथियों के साथ मिलकर bahlol lodhi ने शासन अफगान साथियों के साथ मिलकर किया। इन्होंने क्या करा, ये इन्होंने अफगानियों के साथ मिलकर अफगानी अपने अफगानी साथियों के साथ मिलकर शासन करा, जिसके कारण ही वो ज्यादा शासन कर सके थे, जिसके कारण जो शक्तिशाली अफगान अमीरों के द्वारा किसी प्रकार का विरोध नहीं सहन करना पड़ा। विरोध भी नहीं करता था कोई इनका, क्योंकि ये मिलकर ही काम करते थे, मिलकर ही शासन करते थे, अफगानियों के साथ मिलकर शासन करा करते थे। चौदह सौ छिहत्तर में उसने जौनपुर के शासक को पराजित कर dilli saltanat में शामिल भी कर दिया था। bahlol lodhi की मृत्यु हो गई थी 1489 में। ठीक है, ये पढ़ लेते हैं। लोधी ने एक बटे चार टंके के मूल्य के बराबर बहलोल बहलोली नामक चांदी का सिक्का प्रचलित किया, जो शासक अकबर के समय तक विनिमय का माध्यम रहा। तो bahlol lodhi ने एक चांदी का सिक्का चलवाया था, बहलोली नामक चांदी का सिक्का, बहलोली कॉइन चलाया था, जो कि अकबर के समय तक लेन देन का कार्य करता रहा वो सिक्का। तो bahlol lodhi की मृत्यु 1489 में हो गई। उसके बाद बना सिकंदर लोधी 1489 से 1517 ईस्वी तक। bahlol lodhi की मौत के बाद सिकंदर लोधी गद्दी पर बैठ गया। सिकंदर लोधी जजिया कर गैर गैर मुसलमानों पर लगाया करता था, जैसा कि जजिया कर आपने पढ़ाई है। सिकंदर शाह ने भूमि के लिए एक प्रमाणिक पैमाना गजे सिकंदरी का प्रचलन करवाया, जो 30 इंच का था। गजे सिकंदरी भी चलवाया उसने। उसने अनाज पर चुंगी हटा दी, चुंगी मतलब टैक्स, और अन्य व्यापारिक कर हटा दिए, जिससे अनाज, कपड़ा एवं आवश्यकता की अन्य वस्तुएं से सस्ती हो गई। जब उसने टैक्स हटा दिया तो चीजें सस्ती भी हो गई। सिकंदर लोधी इब्राहिम लोधी के पिता थे, ठीक है, आपको याद रखना है। तो bahlol lodhi के बेटे कौन थे? सिकंदर लोधी। सिकंदर लोधी के बेटे कौन थे? इब्राहिम लोधी। तो उसने मुसलमान स्त्रियों को पीरों एवं संतों के मजार पर जाने पर प्रतिबंध लगा दिया। सिकंदर लोधी ने मुसलमानों को ताजिया निकालने पर भी प्रतिबंध लगा दिया था। अपने व्यक्तित्व की सुंदरता बनाए रखने के लिए वह दाढ़ी नहीं रखता था। सिकंदर लोधी सल्तनत काल का एकमात्र सुल्तान हुआ था जिसने खुम्स से कोई हिस्सा नहीं लिया। उसने लूट से मिली रकम को नहीं रखता था सिकंदर लोधी। उसने निर्धनों के लिए मुफ्त भोजन की व्यवस्था भी करवाई थी। आगरा मुगलों की पसंदीदा राजधानी तो रही है, लेकिन आगरा को बसाया किसने था? सिकंदर लोधी को, लोधी ने। याद रखना, आगरा को बसाया था सिकंदर लोधी ने, जो इतिहास में लोधी वंश का सबसे काबिल शासक रह चुका है। कौन? सिकंदर लोधी।
उसके बाद आता है इब्राहिम लोधी 1517 से 1526 ईस्वी तक। 1517 में सिकंदर लोधी की मौत के बाद उसके सरदार ने इब्राहिम लोधी को सुल्तान बनाया था। पर क्या हुआ, इब्राहिम लोधी के भाई जो जलाल जलाल खान था, इब्राहिम इब्राहिम लोधी का विरोध कर रहा था, इसलिए इब्राहिम लोधी ने उसको मरवा दिया जलाल खान को। और दौलत खान और राणा सांगा ने क्या करा, बाबर को आमंत्रित कर दिया। कहाँ के लिए? कि इब्राहिम लोधी पर कर दे आक्रमण, क्योंकि वो शायद तंग आ चुके थे इनके रूल से, इसलिए उन्होंने दौलत खान ने और राणा सांगा ने बाबर को आमंत्रित करा भारत में कि वो इब्राहिम लोधी से युद्ध लड़े। और बारह पंद्रह छब्बीस में बाबर ने इब्राहिम लोधी को पानीपत के युद्ध में हरा दिया। इस प्रकार से पूरी dilli saltanat का जो आपने कार्यकाल पढ़ लिया है, उसके बाद पंद्रह छब्बीस के बाद कार्यकाल स्टार्ट होता है मुगलों का। तो 1526 में खत्म हो गए थे dilli saltanat का पूरा काल। आगे बढ़ते हैं, थोड़ी बहुत बात जान लेते हैं सिर्फ, क्योंकि यह कंप्लीट हो चुका है आपका dilli saltanat का पूरा पार्ट। फिर है राणा सांगा। राणा सांगा कौन थे? राणा सांगा ने मेवाड़ में 1509 से 1528 तक शासन किया, जो आज भारत के राजस्थान प्रदेश में स्थित है। राणा सांगा ने विदेशी आक्रमणकारियों आक्रमणकारियों के विरुद्ध सभी राजपूतों को एकजुट भी किया था। राणा सांगा सही मायनों में एक बहादुर योद्धा और शासक थे, जो अपनी वीरता और उदारता के लिए प्रसिद्ध हुआ करते थे। ठीक है, और अगर आप चाहते हैं इस पूरे की पूरी फुल वीडियो के नोट्स, पीडीएफ नोट्स को, तो आप प्ले स्टोर से JOHNACADEMY की ऐप को डाउनलोड करना ना भूलें। वहां से आप मैसेज कर, करके फ्री में इसके नोट्स ले सकते हैं इस पूरी वीडियो के। फिर नेक्स्ट है दौलत खान लोधी। दौलत खान लोधी लोधी वंश के अंतिम शासक इब्राहिम लोधी के शासनकाल के दौरान लाहौर का राज्यपाल था। इब्राहिम लोधी का के साथ असहमति के कारण दौलत दौलत ने बा, बाबर को राज्य पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित भी कर दिया था। जैसा कि हमें पता है, बाबर को आमंत्रित करने वाले कौन थे? दौलत खान और राणा सांगा, जिसने इब्राहिम लोधी को हराया और dilli saltanat का खात्मा कर दिया। वह पंजाब के पिछले निजाम तातर खान का बेटा था, जिसने सिकंदर लोधी के पिता bahlol lodhi के तहत लोधी वंश से अपनी आजादी का दावा किया था। एक और बात, सिकंदर लोधी को निजाम खान लोधी भी कहा जाता था, ये भी आपको ध्यान रखना है। दौलत खान वंश के प्रति वफादार था, लेकिन अपने कठोर गर्व और संदिग्ध स्वभाव के कारण इब्राहिम लोधी को धोखा दिया था उसने। ठीक है, तो यहाँ से यहाँ पर खत्म हो गया था हमारा dilli saltanat का पूरा इतिहास। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।